Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में मैं आप लोगों को अपने NPCIL के इंटरव्यू एक्सपीरियंस के बारे में बताऊंगा। इस वीडियो में कुछ जनरल पॉइंट से बताऊंगा, अगले वीडियो में मैं सोचा हूँ कुछ और चीज़ें कवर करूँगा, प्रॉब्ली इंटरव्यू क्वेश्चंस। मेरे दिमाग से सारी चीज़ें अब धुल रही थी धीरे धीरे, तो मैंने सोचा इस पर ये वीडियो बना दूँ तो काम आ जाएगा किसी को, और मैं बर्डन हटाना चाहता था इसका। क्वेश्चंस वगैरह फिर ध्यान नहीं रहेगा तो फिर यूज़ नहीं आ पाएगा वो। आपके यूज़ आ जाए, मेरे तो यूज़ आ चुका है, आपके यूज़ आ जाएगा तो अच्छा है, है ना। इसमें जनरल चीज़ें बताऊंगा, जैसे इस इंटरव्यू, ये जो इंटरव्यू था सबसे पहले तो साइंटिफिक ऑफिसर C पोजीशन के लिए था, 56 बेसिक वाला जो रहता है वो पोजीशन के बारे में बता रहा हूँ। और इसका इंटरव्यू मुंबई में ही था, और इस पर जो इंटरव्यू पे 60-70% वाला क्राइटेरिया रहता है वो रहता है। तो रिटर्न में जितने भी मार्क्स रहे हैं वो सिर्फ आपका इंटरव्यू कॉल देगा, लेकिन इंटरव्यू कॉल के बाद जो आप इंटरव्यू में परफॉर्म करेंगे उसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा, उस रिटर्न मार्क्स आपके नहीं देखे जाते हैं। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। पहली बार मैं दे रहा था इसका इंटरव्यू, मैंने कभी पहले दिया नहीं था, तो मैंने सोचा एक अच्छा मतलब एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो ये वजह से मैंने अपीयर करने की सोची। तो इंटरव्यू मेरा यहीं था, मुंबई में ही। मैंने बस एक्सपेक्ट किया था कि मुंबई ही दे सकते हैं क्योंकि मेरी मुंबई पोस्टिंग थी, और मुंबई का मुंबई में ही हो जाएगा और ज़्यादा कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा मेरे को, तो इसलिए मैंने सोचा अपीयर कर लेता हूँ, यहीं का यहीं है। और बाहर से भी आएंगे अगर आप मान लीजिए तो ट्रैवलिंग वगैरह के लिए मिल जाता है, पर अकोमोडेशन का कोई श्योर नहीं है, ठीक। तो जिस दिन मेरे को शॉर्टलिस्ट का कॉल आया था, एक्सपेक्टेड था थोड़ा कि आ सकता है, तो शॉर्टलिस्ट का कॉल आया तो मुंबई में ही था, तो मैं सोचा चलो दे देते। आ, इनका ऑफिस या फिर लोकेशन बोल लो जहाँ रहने वगैरह का भी सब वहीं पे है, वो अणुशक्ति नगर है। वहाँ पर अंदर बार्क के लोग भी रहते हैं और NPCIL के भी लोग रहते हैं। बार्क में भी कुछ लोगों का अगर सिलेक्शन होता है तो वो NPCIL में भी प्लांट में भी काम करते हैं वो रिसर्च पर्पज़ के लिए, तो वैसा भी मैंने सुना है। बाकी फिर वहाँ मैं गया, सुबह के 8-9 बजे बुलाए थे, I think 8 बजे के अराउंड बुलाए थे। तो मैं फटाफट पहन पून के सब कपड़े वपड़े नहा धो के मस्त पहुँच गया वहाँ। और फिर उसके बाद वहाँ कॉलोनी पे जाने के बाद देखा मैंने, उनका अलग ही बसा हुआ है पूरा, समझ लो अंदर में। क्वार्टर्स तो है ही है, खाने पीने की भी सुविधा दिख रही थी, स्पोर्ट्स वगैरह की भी वहीं अंदर है, ऑफिस भी अंदर ही है, सब कुछ मतलब अंदर ही है। मेरे को लगता है बाहर भी नहीं आना पड़ेगा आपको। अगर बाहर रहने आओगे तो तभी आओगे मेरे को लगता है जब आप आपको क्वार्टर नहीं मिला है अंदर। लीज अकोमोडेशन तो मिलता है यहाँ पे, तो बाहर रहना पड़ता है। NPCIL के और अगर चीज़ें बताऊँ तो काफ़ी सारी लोकेशंस रिमोट ही रहती है। मुंबई ज़्यादातर हेडक्वार्टर है क्योंकि, तो वहीं आने का कोशिश करते हैं लोग। और एआई में देखिए मुंबई से बाहर जाने का लोग कोशिश करते हैं क्योंकि घर वर के पास मिल जाती है लोकेशन एआई में। तो ये एक चीज़ वहाँ पे है। बार्क में मुंबई मिल गया तो मिल गया, नहीं तो दूसरे लोकेशंस में मिलती हैं। और इधर का मुझे नहीं पता कि मुंबई आने के लिए लोग रहते हैं या क्रीम लोकेशन कौन सी है बार्क में, मुझे ये नहीं आइडिया था। तो अंदर गया, सारी फ़ोटोज़ वीडियोज़ मैं आपको दिखा दूँगा आ, कैसे थे। थोड़ा पॉजिटिव ग्रीन इन्वायरमेंट था, अच्छा लगा देख के बाहर, क्योंकि थोड़ा ट्रैफिक ज़्यादा रहता है और ऐसे ग्रीनरी देखने मिलती नहीं है इन जनरल। फिर अंदर जाने के बाद मैं वो बिल्डिंग में पहुंचा जहाँ पे इंटरव्यू होने वाला था। तो सुबह तो वो टोकन दे देते हैं, दो टोकन दे दे देंगे, एक लंच के लिए और एक ब्रेकफास्ट के लिए। ब्रेकफास्ट वगैरह खा पी के आप फैमिली के साथ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, पर वो उनको अंदर घुसने नहीं मिलेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले रूम में भी नहीं घुसने मिलेगा, ऐसा मैंने देखा तो नहीं। तो बाहर बैठे रहेंगे तो इससे बेवजह मतलब अकेले भी आ सकते हैं, लेकिन वही है पेरेंट्स के साथ थोड़ा अच्छा एनर्जी मिलता है, मोरल बढ़ता है आपका, तो ला सकते हैं अगर उस वे में लाना चाहते हैं तो। थोड़ा अरेंजमेंट का मतलब मेरे को नहीं दिखा कि पेरेंट्स के लिए भी या फिर गार्जियंस के लिए भी कुछ अरेंजमेंट रहे अलग से, खाने को मिल जाएगा मे भी, है ना। आ, उसके अलावा जब आप अंदर जाएंगे तो एक रूम में वो बैठा देते हैं, कॉमन रूम रहता है सबका, जहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। आ, सारे ब्रांचेस रहेंगे और भी ब्रांचेज इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, केमिकल वाले ये सब लोग भी थे। आ, हम सबको एक रूम में बैठा दिए थे और तीन चार मतलब छः सात बेंचेस होंगे जहाँ पर सर लोग थे और दो दो समझ लीजिए बेंच वाले एक एक ब्रांच कवर कर रहे थे, मतलब डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर रहे थे। वो शुरू में ही बोल देंगे आपको कि ये ये डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है और ऐसे ऐसे अरेंज कर लो आप। यहाँ पर मैं इंटीमेशन लेटर लेके गया था, एनओसी तो तब तक नहीं बन पाया था, इंटीमेशन लेटर लेके गया था कि इससे काम बन जाए करके, तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था। बाकी सारे जनरल डॉक्यूमेंट्स जो टेंथ ट्वेल्थ और ये सब मार्कशीट वगैरह है जितने वो सब लेके जाइएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑलमोस्ट मेरा एक एक घंटे के बाद हो गया होगा और उसके 10-15 मिनट बाद मेरे को कॉल आ गया था। तो 10-15 मिनट बाद जैसे ही कॉल आया तो एक दूसरे बिल्डिंग में लेके जाते हैं वो, और दूसरे बिल्डिंग में वहाँ पर अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इंटरव्यूज़ चल रहे होते हैं। सेकंड फ्लोर पे मान लीजिए एक साइड पे इलेक्ट ईसी का चल रहा है, फर्स्ट फ्लोर पे एक साइड पे इलेक्ट्रिकल का चल रहा है, ग्राउंड पे चल मैकेनिकल का चल रहा है, ऐसे ऐसे टाइप का सिनेरियो इमेजिन करिए। और बाहर बच्चे बैठे हुए हैं अपनी टर्न का। मेरे को भी ऐसे ही ऊपर ले जाके बैठा दिया गया था और दो पैनल थे जिसमें से मैं इतना तो ध्यान नहीं है, ज़्यादा टाइम के लिए वेट नहीं कर पाया, और एक गार्ड भी था वहाँ।
वो गार्ड मतलब भेज रहा था अपने को। अब मैं फ़ोल्डर रखा हुआ था, फ़ोल्डर ले जाना नहीं चाहता था क्योंकि उसमें ऐसे डॉक्यूमेंट्स भी थे जो मैं डिफेंड नहीं कर सकता था, जस्टिफाई नहीं कर सकता था। कुछ ऐसे अपन कॉन्टेस्ट या फिर इवेंट्स में भाग ले लेते हैं ना सिर्फ सर्टिफिकेट्स के लिए, वह उस वे के सर्टिफिकेट्स बहुत सारे थे, तो मैं वो जस्टिफाई नहीं कर पाता, तो इसलिए मैं नहीं ले जाना चाहता था। ये मेरे को बाद में क्लिक किया, नहीं यार ये ले जाना सही नहीं है, कहीं देख लिए तो। हालांकि ऐसा कभी हुआ नहीं था मेरे साथ, पर जब गार्ड था, गार्ड ने बोला कि मैं लेके नहीं जा रहा था, तो उसने बोला कि नहीं लेके जाइए, ज़रूरत पड़ जाती है। तब मैं सोचा अरे यार फंस सकते हैं यार, क्या करें। तो फिर अंदर गया तो एक पैनल मेंबर ने मुझसे ले ही लिया फ़ाइल और देखा उसको, तो वहाँ मैं फंस गया था। खैर वो मैं इंटरव्यू वाले वीडियो में बताता हूँ, इंटरव्यू के क्वेश्चंस के साथ इसमें बता दूंगा। तो ये प्रोसेस था, आ, कैसे गया और क्या-क्या चीज़ें होती हैं वहाँ पर। इतना मिलने के बाद फिर इंटरव्यू ख़त्म करने के बाद आप अपना टीए वगैरह का लेना है वो ले सकते हो, और लंच करके टाटा बाय बाय वैसा। तो यही मेरा मतलब आने जाने का रूटीन था। और दूसरा एक जहाँ मैं नर्वस फील किया था वो था मेरा ड्रेसअप। आप देखे होगे जैसा मैं दिखाया वो उस पर मतलब थोड़ा फैंसी सा फॉर्मल है वो, और मैं वहाँ गया तो लोग एकदम ब्लू ब्लैक या फिर वाइट ब्लैक वाले फॉर्मल में ही थे, मैं एकदम अलग से दिख रहा था। तो मेरे को थोड़ा नर्वसनेस ऑकवर्ड सा फील आ रहा था। पर इंटरव्यू मेरे को लगता था कि उस वो चीज़ें नहीं देखता है आपका अटायर। कुछ लोग सूट में भी थे, मेरे को उसमें भी लग रहा था कि आना चाहिए क्या सूट में, क्योंकि मैं सर्विस वाला पहले ही हूँ, पर मेरे को कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा था सूट वगैरह में, तो मैंने इसीलिए सिंपल ही रखा। पर वहाँ से मैं सीखा कि और थोड़ा सिंपल रखना चाहिए, ब्लैक एंड वाइट्स में ही मैं रखता हूँ फिर अब से जनरली, ताकि एकदम ऑकवर्ड सा ऑड वन आउट टाइप का ना फील हो। पर इसके ऊपर कुछ नहीं होता, आपके पहनावा है बस फॉर्मल रहना चाहिए, बाकी वो देखते हैं कि आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, मेन तो वही रहता है एक्चुअली, है ना। तो ये एक्सपीरियंस था। बाकी और इस पर जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो मैं अगले क्वेश्चन अगले वीडियो में कवर करता हूँ, वो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसीलिए ये इस पर मैं जनरल चीज़ें ही कवर करना चाहता था, ठीक। इसके अलावा इस पर कुछ लगता है आपको तो इसके लायक वीडियो के लायक कुछ कमेंट तो इस पर डाल देना, है ना। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं क्वेश्चंस के साथ, तब तक बाय बाय।